जय हिंद दोस्तों। तो आज हम देखेंगे अपना सेट नंबर 52 को 5000 plus MCQ MARATHON series को। तो दोस्तों लेक्चर की pdf के लिए आप telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है so please subscribe the channel. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आज हम अपना इसमें 10 क्वेश्चंस को देखेंगे। तो जो हमारे क्वेश्चंस है वो 521 से लेकर के 530 के बीच में रहने वाले हैं। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन को देखते हैं, तो आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। कह रहा है Mahatma Gandhi was arrested many times during the course of freedom struggle. In the context consider the following statement. तो दोस्तों यहाँ पर ये महात्मा गांधी जी की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि he was arrested and imprisoned in 1922 for writing articles in Young India which were termed seditious. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आपने देखा होगा 1922 के अंदर में क्या है कि हमारा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था। तो आपने यहाँ पर देखा कि चौरी चौरा इंसिडेंस हो जाता तो जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है कि जो यहाँ पर एक तरीके से इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर्स हैं ना, यहाँ पर क्या करते हैं इस पुलिस स्टेशन को चौरी चौरा यहाँ पर एक तरीके से जो गोरखपुर में होता है इसको आगजनी कर देता है। तो इसके अंदर में 22 पुलिस वालों की एक तरीके से मृत्यु देखने को मिलती है। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि इसको देखते हुए जो गांधी जी है क्या करते हैं वो यहाँ पर विड्रॉ कर लेते हैं इसको चौरी चौरा मूवमेंट को, यानी कि मतलब इस इंसिडेंट्स को नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर ऐसा देखा जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा कि यहाँ पर जो एक तरीके से गांधी जी है ना, इनकी वजह से फॉलोअर्स इनकी बातों को सुन रहे हैं और सीधा का सीधा ये ब्रिटिशर्स को एक तरीके से क्या है इनकी नींव हिला रहे हैं। तो अब ब्रिटिशर्स इनकी एक्टिविटी को रोकना चाह रहे थे, तो लेकिन इनकी फॉलोइंग फैन फॉलोइंग इतनी थी कि इनके लिए अगेंस्ट कुछ सबूत मिल नहीं पा रहा था। तो अंग्रेजों ने क्या करा, इनका जो न्यूज़पेपर था ना यंग इंडिया, तो इसका आधार बना करके यहाँ पर इनके 3 आर्टिकल्स का सहारा लिया और यहाँ पर बोला कि आप ऐसे आर्टिकल्स लिख रहे हो जिससे हमको एक तरीके से ये क्या है आप राजद्रोह कर रहे हो। तो राजद्रोह का मतलब होता है सिडिशन, यानी कि इनके ऊपर राजद्रोह का आरोप लगाया। सेक्शन 124 ए जो आज की डेट में हम आईपीसी की सुनते हैं ना, तो इसका यूज़ करते हुए इनको क्या है 6 सालों की सज़ा सुना दी गई। तो यहाँ पर क्या होता है 1922 में ये एक तरीके से जेल भेज दिया जाता है। फिर 1924 के बाद में यानी कि 2 साल के बाद में इनको जेल से रिहाई मिल जाती है और ये जो येरावड़ा जेल है मुंबई के अंदर में, वहाँ पर इनको रखा जाता है। तो अब यहाँ पर जो जज साहब होते हैं ना, वो यहाँ पर कहते हैं कि जैसे बाल गंगाधर तिलक को आरोप लगाया गया था, यानी कि एक तरीके से इनको सिडिशन के चार्जेस में, यानी कि बाल गंगाधर तिलक हो गए और महात्मा गांधी हो गए, तो दोनों के ऊपर में सिडिशन का चार्ज लगा करके जेल भेज दिया गया था। तो यहाँ पर पहली स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। वो कह रहा है कि गांधी जी को अरेस्ट करा और इम्प्रिसन करा गया था 1922 के अंदर में, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने यंग इंडिया के अंदर में कुछ लिखा जिसकी वजह से ब्रिटिशर्स ने सिडिशियस का इनके ऊपर आरोप लगाया। फिर सेकंड कह रहा है he pleaded guilty of charges against him during trial, यानी कि ट्रायल के दौरान में इनके ऊपर क्या है कि इनको गिल्टी माना गया कि इन्होंने राजद्रोह करा, तो ये स्टेटमेंट भी ठीक हो जाएगी। तो हमारा जो आंसर होगा यानी कि सी होगा, यानी कि दोनों स्टेटमेंट हमारी यहाँ पर ठीक होगी।
अब सेकंड क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है consider the following statement with respect to H S दो को दो सौ rocket booster recently seen in the news. तो दोस्तों आपको पता होगा कि जैसे इंडिया का गगनयान मिशन है, तो गगनयान मिशन के अंदर में क्या है कि हम अपने तीन एस्ट्रोनॉट्स को यहाँ पर क्या है कि जो हमारी लो अर्थ ऑर्बिट है वहाँ पर लेकर के जाएंगे, यानी कि चार सौ साढ़े चार सौ किलोमीटर की रेंज में हम तीन एस्ट्रोनॉट्स को लेकर के जाएंगे। तो अभी तक सिर्फ और सिर्फ तीन ऐसे देश हैं, यानी कि यूएस, यूएसएसआर और चाइना। और यहाँ पर अगर इंडिया सक्सेसफुली ले जाता तो इंडिया चौथे नंबर का ऐसा देश होगा जो अपने एस्ट्रोनॉट्स को एक तरीके से स्पेस में लेकर के लेके जाएगा। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो इंडिया अपना जीएसएलवी यानी कि मार्क थ्री है बाहुबली, इस रॉकेट को यूज़ करेगा। तो दोस्तों ये जो जीएसएलवी मार्क थ्री रॉकेट है ना, आप ऐसे समझो ये क्या है कि रॉकेट है, तो इसके अंदर में हमको तीन स्टेज देखने को मिलते हैं। एक होती है सॉलिड स्टेट मतलब फ्यूल की, फिर लिक्विड, और एक थर्ड होती है क्रायोजेनिक इंजन। तो अब यहाँ पर क्या है कि जैसे सॉलिड स्टेट है, तो अब जो हमारा क्या है कि इससे पहले ना हम सैटेलाइट को लॉन्च करते थे, तो अब यहाँ पर सैटेलाइट को जब लॉन्च करते थे तो हम सॉलिड एक तरीके से फ्यूल यूज़ करते थे, लेकिन अब इस बार हमारे इसमें मैंड मिशन जा रहे हैं, यानी कि आदमी जा रहे हैं, तो इनकी सेफ्टी बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी पर रखी जा रही है। तो जिसकी वजह से यहाँ पर एच एस यानी कि ह्यूमन, ह्यूमन मैंड ऐसे ही करके ह्यूमन मैंड सॉलिड एक तरीके से फ्यूल बनाया गया। तो यहाँ पर क्या है कि जब ये जो हमारा जीएसएलवी रॉकेट है ना, इसकी हाइट साढ़े तिरालीस मीटर के आसपास है, तो साढ़े तिरालीस मीटर के आसपास है। तो यहाँ पर ये जो सॉलिड स्टेट में बूस्टर लगाए जा रहे हैं, तो यहाँ पर ये बूस्टर इस वजह से लेकर के लगाए जा रहे हैं ताकि यहाँ पर इसको थ्रस्ट में जनरेट, थ्रस्ट जनरेट हो सके। तो इनकी जो लेंथ है ना वो बीस मीटर की है। तो अब यहाँ पर ये जो दो सौ है, दो सौ का मतलब है कि ये दो सौवां रॉकेट का मॉड्यूल है, यानी कि दो सौ बार, दो सौवां नंबर है जो एक्सपेरिमेंट हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें इसका बेसिक है। अब यहाँ पर अपनी स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। कह रहा है it is a 200 metre long operational booster using solid propellants. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। यहाँ पर क्या है कि सिर्फ और सिर्फ 20 मीटर का है, 200 का मतलब है यहाँ पर 200वां एक्सपेरिमेंट यानी कि जो रॉकेट है इसका। सेकंड कह रहा है the booster will help power India's Gaganyaan mission. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमारी सेकंड स्टेटमेंट ठीक है। थर्ड कह रहा है Gandhi ji attended which of the following round table conference. तो दोस्तों आपको पता होगा कि तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है। तो यहाँ पर इसके जो ईयर है ना वो होता है यानी कि 1930, 1931 और 1932 में ये तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लगाई जाती है। तो इससे पहले की बात करें तो यहाँ पर अंग्रेजों ने क्या करा, सॉल्ट टैक्स लगाया। तो यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से सॉल्ट को प्रोड्यूस करने के लिए मना कर दिया कि इंडियंस के द्वारा प्रोड्यूस नहीं करा जाएगा। तो यहाँ पर गांधी जी हो गए, तो इनके फॉलोअर्स हो गए, तो यहाँ पर इन्होंने बोला भैया ये तो नेचुरली हम हमारे ऊपर क्या है, नेचुरली ये अवेलेबल है, तो आप इसके ऊपर हमको प्रोड्यूस करने से और टैक्स मतलब इसके ऊपर क्यों टैक्स लगा रहे हो। तो इसके चक्कर में क्या है कि इन्होंने 1930 में आपने देखा होगा कि यहाँ पर एक तरीके से सॉल्ट मार्च स्टार्ट करा। तो जब ये सॉल्ट मार्च स्टार्ट करा तो गांधी जी ने अपना यहाँ से स्टार्ट करा गुजरात से, और यहाँ पर जैसे केरला से हो गए, यहाँ पर के केलप्पन हो जाते हैं, और यहाँ पर एक तरीके से तमिलनाडु की बात करें तो सी राजगोपालाचार्य ये अपना यहाँ पर वो कर रहे थे सॉल्ट मार्च। तो बाद में क्या होता है कि दोबारा से गांधी जी को अरेस्ट कर लिया जाता है। तो जब यहाँ पर ये 1930 की बात है, यानी कि ये आप 6 अप्रैल से लेकर के 12-13 अप्रैल की बात है, तो यहाँ पर क्या है कि ये सॉल्ट मार्च जब चलता है तो उसके बाद में गांधी जी को अरेस्ट कर लिया जाता है। तो ये 1930 की बात है। फिर उसके बाद में इस टाइम के दौरान में क्या है, ब्रिटेन के अंदर में यानी कि लंदन के अंदर में पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस चल रही होती है। तो यहाँ पर क्या है कि वहाँ पर ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस चल रही होती है और यहाँ पर इंडिया में ये सॉल्ट मार्च कर रहे होते हैं। तो अब यहाँ पर जो गवर्नर जनरल होता है ना, एक तरीके से वाइसरॉय जो होता है यहाँ पर वो लॉर्ड इरविन होता है। तो लॉर्ड इरविन से बोलती है ये ब्रिटेन की गवर्नमेंट कि भैया आप ये क्या कर रहे हो, यहाँ पर प्रोटेस्ट वगैरह हो रहे हैं, आप गांधी जी के साथ मिलकर के एक पैक्ट बनाओ। तो यहाँ पर गांधी जी के साथ में आपने देखा होगा 1931 में गांधी इरविन पैक्ट लाया जाता है, जिसको दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो इसके अंदर में जब बातचीत करी गई गांधी जी और इरविन के द्वारा, तो सबसे पहले बातचीत करी गई कि गांधी जी जो है सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए लंदन जाएंगे। तो गांधी जी मंजूर हो जाते हैं। अब गांधी जी कहते हैं कि जो भी आपने पॉलिटिकल प्रिजनर्स को यहाँ पर अपने जेलों के अंदर में रखा है, इनको इमीडिएटली रिलीज़ करो, जिनकी आपने प्रॉपर्टी को कॉन्फिस्केट करा यानी कि प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया, इनकी प्रॉपर्टी को वापस दो। तो ये सारे प्रावधान देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जब एक तरीके से Gandhi ji second round table conference में पार्टिसिपेट करते हैं तो वहाँ पर क्या है, अब गांधी जी जैसे यहाँ पर बातचीत चलते हैं तो यहाँ पर दो मुद्दों पर क्या है बहुत ज़्यादा इश्यू देखने को मिलता है। पहला, अब ब्रिटिश गवर्नमेंट कहते हैं कि हम आपको डोमिनियन स्टेटस देंगे, तो जिसके अगेंस्ट यहाँ पर सब लोग थे। दूसरा कहते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट के ऊपर यहाँ पर अब ब्रिटिश गवर्नमेंट ज़्यादा फोकस कर रही थी, गांधी जी इसके अगेंस्ट में थे कि ये इंडिया की यूनिटी के लिए खतरा है। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये सारी चीज़ चल रही होती है, गांधी जी को गुस्सा आ जाता है, 1931 के एंड में वापस आ जाते हैं, फिर वो थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को बॉयकॉट नहीं करते। अब जब बात चली है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की, तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि बी आर अंबेडकर ऐसे इंसान थे जिन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड करा था। गांधी जी ने सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड करा था और क्वेश्चन में पूछा गया कि गांधी जी ने कौन सी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड करा गया था, तो हमारा आंसर होगा सेकंड वाली, तो यानी कि हमारा आंसर होगा इसमें सेकंड ओनली। अब यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है police was one of the key pillars of colonial rule in India. In this context who among the following established a system of thanas each headed by a daroga and a superintendent of police SP at the head of a district. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आप ऐसे समझो जो यहाँ पर क्या है कि जैसे 1206 से लेकर के 1526 तक यहाँ पर दिल्ली सल्तनत यहाँ पर इंडिया के अंदर में राज कर रही थी। फिर यहाँ पर आती है एक तरीके से मुगल एम्पायर, तो यहाँ पर क्या है कि 1526 से लेकर के अट्ठारह सौ सत्तावन का इनका रूल चलता है। फिर उसके बाद में आप ऐसे समझो जब ये और यहाँ पर जो अंग्रेज यानी कि जो एक तरीके से यूरोपियन पावर आती है, तो आप ऐसे समझो 1600 में ये यहाँ पर आती है और इंडिया के अंदर में उन्नीस सौ सैंतालीस तक रहती है। लेकिन इसके बीच में सेवनटीन नाइन्टीज़ के टाइम पीरियड की बात है, तो यहाँ पर क्या है कि जो एक तरीके से कॉर्नवालिस होते हैं, तो एक तरीके से आप ऐसे समझो जब मुगल एम्पायर था या इससे पहले था तो रात के टाइम क्या निगरानी रखी जाती थी वॉच गार्ड्स के द्वारा। तो यहाँ पर जैसे फौज गार्ड यानी कि जो एक तरीके से फौजदार होते थे, ये सारे क्या काम करते थे, एक तरीके से लॉ एंड ऑर्डर का काम करते थे, मतलब लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने का काम करते थे। तो एक तरीके से उस टाइम पर बहुत इनफॉर्मल था। लेकिन सत्रह सौ इक्यानवे के टाइम पीरियड के दौरान में जो यहाँ पर एक तरीके से गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस थे, इन्होंने क्या करा, एक पुलिस सिस्टम में रिफॉर्म्स लेकर के आए। तो यहाँ पर इन्होंने क्या करा, एक थाने को बनाया, यानी कि कोई भी एक डिस्ट्रिक्ट है, इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर में कोई भी एक यानी कि सर्कल बोल दिया, एक एरिया को सर्कल करेगा जिसको एक तरीके से थाना बनाएगा, जिसको एक तरीके से उस थाने का इंचार्ज होगा कोई इंडियन, और यहाँ पर उसके ऊपर होगा एसपी जो एक तरीके से ब्रिटिशर होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर क्या रहा कि किसने इसको इस्टेब्लिश करा, Lord Cornwallis, John Shore, Lord Hasting या फिर आर्म रेस्ट। तो हमारा आंसर होगा पहला, यानी कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंडिया के अंदर में पुलिस रिफॉर्म्स लेकर के आया। अब फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है the Indian nationalist raised the slogan no taxation without representation against which of the following act. तो दोस्तों आपने ये डायलॉग सुना होगा, जैसे अमेरिकन रिवॉल्यूशन है तो वर्ल्ड हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा, तो वहाँ पर भी ये डायलॉग दिया गया था नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। तो ऐसे ही क्या है कि इंडिया के लोगों ने भी ये बात उनकी सुनी। तो अब यहाँ पर क्या है कि देखो, जब यहाँ पर बजट के बारे में बहुत ज़्यादा बातें कराई जा रही थी, तो आपने देखा होगा यहाँ पर क्या कि अट्ठारह सौ पिचासी के टाइम में इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन होता है। तो जैसे ये फॉर्मेशन बनती है ना, तो यहाँ पर आपने देखा होगा बाद में चल करके कुछ मॉडरेट्स होते हैं, कुछ एक्सट्रीमिस्ट होते हैं। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि जो ब्रिटिशर्स ने कानून बनाया ना, हम इसके अंदर में रिफॉर्म्स लेकर के आएंगे, यानी कि हम लीगली अपनी बातों को रखेंगे। तो अब ये रिफॉर्म्स की बातें करते हैं। तो जब ऐसे ही अट्ठारह सौ पिचासी में बात आई तो सबसे पहले काम आता है एडमिनिस्ट्रेशन का। तो यहाँ पर बजट की बातें उठने लगी। तो जब अट्ठारह सौ पिचासी में कांग्रेस बन जाती है तो उसके बाद में जो एक्ट आता है ना, वो आता है 1892 का एक्ट। तो यहाँ पर क्या होता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट एक तरीके से क्या करती है, बजट को डिस्कस करने के लिए कह देती है। तो सिर्फ और सिर्फ डिस्कस करने के लिए कहती है। तो दोस्तों यहाँ पर बजट को डिस्कस करने के लिए बोला गया। तो अब यहाँ पर ना ही इनके पास में कोई वोटिंग का राइट है, ना ही इनके पास में एक तरीके से क्वेश्चन पूछने का राइट है, ना ही सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछने का राइट है। तो यहाँ पर बजट को डिस्कस कर दिया। तो यहाँ पर रिफॉर्म्स लेकर के आए, तो जिसके दौरान में क्या बोला कि उन अट्ठारह सौ बानवे में एक्ट लेकर के आते हैं, फिर 1900 के टाइम पीरियड के दौरान में क्या होता है, यानी कि आठ नौ सालों में बस ये देखा गया कि सालाना बारह या तेरह दिनों तक एक तरीके से सेशन में थोड़ा बहुत डिस्कशन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ पर इंडियंस को ऐसा लगा कि भैया इन्होंने तो हमारी डिमांड का एक तरीके से मजाक बना दिया, तो इनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, तो इन्होंने उस टाइम पर दिया नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, जब तक आप हमारा रिप्रेजेंटेशन नहीं दोगे तब तक हम कोई भी टैक्सेशन नहीं देंगे। तो ये सारी की सारी जो बातें हैं ना वो 1892 का जो इंडियन काउंसिल एक्ट है उसके तहत में आई थी। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा आंसर सी होगा। तो ये 1919, 1935 और 1861 ये सारी क्या है कि ये अलग टाइम की कहानी है। अब सिक्स क्वेश्चन को हम यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर सिक्स क्वेश्चन कह रहा है which one of the following statement is या are correct with reference to Swadeshi movement. तो दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहला स्वदेशी मूवमेंट होता है ना, आप यहाँ पर ऐसे याद रखो 1905 के टाइम पीरियड की बात है, यानी कि 16 अक्टूबर 1905 का टाइम पीरियड था, जिस टाइम पर पार्टीशन ऑफ बंगाल कर दिया जाता है लॉर्ड कर्जन के द्वारा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो लॉर्ड कर्जन है ना, यहाँ पर 1905 में करता है, लेकिन इसकी जो एक तरीके से पब्लिक में घोषणा, मतलब जैसे लोगों को पता चल गया था, वो 1903 नवंबर या दिसंबर का टाइम पीरियड था, उस टाइम पर लोगों को पता चल गया, यानी कि एक दो साल पहले ही कि भैया ये बंगाल का एक तरीके से क्या है डिवीज़न करने वाले हैं। तो लॉर्ड कर्जन ने divide and rule policy start करी। यहाँ पर इसने बोला, यहाँ पर एक तरीके से इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेंटर बन चुका है, तो जब यहाँ पर सेंटर बन चुका है तो इनको तोड़ने के लिए हमको बंगाल को डिवाइड करना होगा। तो जब इन्होंने बंगाल को डिवाइड कर दिया तो यहाँ पर हिंदू मुस्लिम की एक तरीके से क्या है यहाँ पर दीवार पैदा हो गई कि यहाँ पर कम्युनल कम्युनल रॉयट्स वगैरह देखने को मिलते हैं बाद में जा करके। तो यहाँ पर इसने बोला ये सारी चीज़ें। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि जब 1905 में जब ये बंगाल का पार्टीशन हो जाता है तो अब जो बड़े बड़े एक तरीके से लैंडलॉर्ड से, ज़मींदार से, भैया वो भी नहीं चाहते कि यहाँ पर क्या कि ज़मींदारों का मतलब एक तरीके से बंगाल का डिवीज़न हो। तो यहाँ पर ये क्या करता है, ये इंडियन नेशनल कांग्रेस को अपना सपोर्ट देते हैं और ये भी कहता है कि भैया नहीं, हमको क्या है कि बंगाल के डिवीज़न को रोकना होगा इन सब तरीके से। तो अब यहाँ पर क्या है कि मास मूवमेंट एक तरीके से करना चाह रहे थे। तो लेकिन यहाँ पर क्या है कि आपने देखा होगा इस टाइम पर हमको दो फैक्शन देखने को मिलता है कांग्रेस के अंदर में, एक मॉडरेट होता है और एक एक्सट्रीमिस्ट होता है। तो एक्सट्रीमिस्ट कहते हैं कि भैया ये क्या है कि हम बंगाल के अलावा बाहर पूरे नॉर्थ इंडिया में इसको फैलाना चाहते हैं, है ना। तो एक्सट्रीमिस्ट ये डिमांड कर रहे थे, लेकिन वहीं पर ये जो मॉडरेट्स थे वो एक तरीके से मना करने लगे कि भैया नहीं, हम क्या है कि पूरा इतने नॉर्थ इंडिया लेवल पर, इतने ऊपर लेवल तक हम इसको नहीं लेकर के जा सकते, बल्कि हम रिफॉर्म्स वगैरह लेकर के आएंगे, कानूनी लीगली लड़ाई लड़ेंगे। तो इसकी वजह से क्या होता है कि अब 1905 में क्या होता है, यहाँ पर बनारस में सेशन होता है इंडियन नेशनल नेशनल कांग्रेस का। तो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट होता है वो होता है जी के गोखले। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, हमारा जब पार्टीशन हुआ था बंगाल का, प्रेसिडेंट थे जी के गोखले इंडियन नेशनल कांग्रेस के, और सेशन हो रहा था बनारस के अंदर में। तो अब यहाँ पर क्या कि ये सारी चीज़ें बातें चल रही थी। तो अब यहाँ पर जब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में विवाद देखने को मिला तो यहाँ पर 1907 में हमको सूरत स्प्लिट देखने को मिलता है, यानी कि अब इंडियन नेशनल कांग्रेस यहाँ से डिवाइड हो जाती है। तो दोस्तों ये सारा हमने बेसिक जाना एक तरीके से स्वदेशी मूवमेंट के बारे में। तो यहाँ पर कह रहा है कि पहला statement, the big zamindars of Bengal remain loyal to the British by not supporting the Swadeshi movement. तो दोस्तों गलत हो जाएगी, बल्कि इन्होंने तो सपोर्ट करा था इंडियन नेशनल कांग्रेस को। सेकंड कह रहा है Indian National Congress supported the Swadeshi movement in Banaras session by extending the movement to the rest of India and transforming it into a mass struggle. तो दोस्तों यहाँ पर क्या ये पूरे इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात कर रहा है। अगर यहाँ पर अभी हमने देखा मॉडरेट थे और एक्सट्रीमिस्ट थे, एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे पूरे इंडिया में फैले, लेकिन मॉडरेट ने कहा कि नहीं, तो जिसकी वजह से क्या है कि ये एक तरीके से मास मूवमेंट हमारा नहीं बन पाता है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी गलत हो जाएगी। तो हमारा आंसर इसमें से दोनों स्टेटमेंट जो है गलत हो जाएगी। अब सेवन्थ क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है with the advent of British power in India which of the following is not correct regarding subsidiary alliance in India. तो दोस्तों सब्सिडारी अलायंस के बारे में बात करी जा रही है। तो दोस्तों सबसे पहले आप याद रखना, जब भी सब्सिडारी अलायंस की बात करी जाएगी तो आपके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ दो नाम आने चाहिए, पहला ड्यूप्लेक्स, दूसरा लॉर्ड वेलेस्ली। तो यहाँ पर क्या है कि पूरी एक तरीके से जो लॉर्ड वेलेस्ली है ये क्या है कि फ्रेंच गवर्नर था, इसने सबसे पहले इस सब्सिडारी अलायंस को स्टार्ट करा। इंडिया की बात करें तो इसने लॉर्ड वेलेस्ली ने क्या करा, इंडिया के अंदर में सबसे पहले इसको स्टार्ट करा। तो दोस्तों याद रखना ड्यूप्लिक्स ने इस सिस्टम को स्टार्ट करा, लॉर्ड वेलेस्ली ने इंडिया के अंदर में इसको स्टार्ट करा। तो इसके अंदर में क्या होता है कि जो एक तरीके से क्या है, सपोज करो ये हो गए ब्रिटिश गवर्नमेंट और यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से इंडियन रूलर्स हो गए। तो अब यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स ने बोला आपको क्या करना है, आपको हमारी आर्मी को अपने एरिया में तैनात करना होगा। तो अब इसके बदले में क्या है कि हम आपकी रक्षा करेंगे, आपके जो भी दुश्मन है, और इसके बदले में आपको क्या करना होगा, इनकी प्रोटेक्शन के लिए एक तरीके से सब्सिडी देनी होगी, यानी कि इनकी देखरेख के लिए। और इसके अंदर में इन्होंने और प्रावधान डाला कि आप कोई भी यूरोपियन को एंटर नहीं कर सकते अपने कोर्ट के अंदर में बिना हमारी परमिशन के। दूसरा इन्होंने प्रावधान डाला आप किसी से वॉर नहीं कर सकते, ना ही ब्रिटिशर्स से और ना ही कोई अपने जो भी मतलब इंडियन रूलर है उसके साथ मिल करके, तो ना ही आप किसी के साथ अलायंस बना सकते जब तक कि आप हमारी परमिशन ना ले लो। तो यहाँ पर लॉर्ड वेलेस्ली चाहता था कि हमारा कंट्रोल जो है यहाँ पर, अ, इंडिया के ऊपर ज़्यादा हो जाए, और यहाँ पर इन्होंने बोला हम आपके इंटरनल मैटर्स में कोई भी दखल अंदाजी नहीं करेंगे। तो ये सारा का सारा क्या है, सब्सिडारी अलायंस के बारे में है। तो यहाँ पर कह रहा है कि कौन सी स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट कह रहा है Indian rulers would have to agree to posting of British resident at his court. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। सेकंड कह रहा है Indian rulers have to take administrative decision with the advice of British resident. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन है यानी कि जो इंटरनल मैटर्स वाले डिसीजन है ये क्या है कि रूलर्स खुद ले सकते थे, ना कि बिना उन, ना कि उनकी एडवाइस से। थर्ड कह रहा है allying rulers of Indian state was compelled for permanent stationing of British force within his territory with payment of maintenance, ठीक हो जाएगी। फोर्थ कह रहा है Indian rulers would not employ European in his service without approval of British government, ये भी ठीक हो जाएगी। तो हमारा जो आंसर होगा यहाँ पर बी होगा, यानी कि बी वाली स्टेटमेंट गलत है।
अब यहाँ पर एट्थ क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है with reference to the period at the end of eighteen century the term havildars gantidars mandals were refers to. तो दोस्तों हमने अभी देखा 1905 का टाइम पीरियड है और यहाँ पर कह रहा है कि एंड ऑफ एटीन्थ सेंचुरी यानी कि हमारा एंड ऑफ एटीन सेंचुरी का मतलब सत्रह सौ निन्यानवे अट्ठारह सौ टाइम पीरियड। तो अब यहाँ पर क्या है कि आपने ये देखा, तो अभी आपने देखा जब एक तरीके से एटीन सेंचुरी खत्म हो गई तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले यहाँ पर अंग्रेजों ने बंगाल के ऊपर में अपना कब्जा करा। तो कब्जा जब करा तो हमारे जो बड़े-बड़े ज़मींदार थे ना एक तरीके से बंगाल के इसमें, तो जैसे इनके कुछ डिफरेंट रीजन में डिफरेंट नाम होते थे, जैसे जोतेदार्स बोला जाता था इनको, कहीं पर कहीं पर हाउलदार्स बोला जाता था, कहीं पर घंटीदार्स, कहीं पर मंडल्स, मंडल्स इनको बोला जाता था। तो इसके बारे में पूछ रहा है कि ये जो टर्म्स है ये कौन है, तो कह रहा है कि a group of officials responsible for law and order in urban area, गलत। A group of rich peasants in the villages, तो दोस्तों ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी, ये बहुत अमीर किसान थे गांव के अंदर में, बंगाल वाले बंगाल उड़ीसा वाले रीजन के अंदर में। थर्ड कह रहा है सेंसस ऑफिशियल्स से जो अपॉइंट करे गए थे मुगल एरिया में, गलत। A group of lathials positioned by zamindars in villages, गलत। अब यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है consider the following statement with respect to the factory act of 1881 and factory act of 1891। तो दोस्तों आप इसको ऐसे समझो कि 1881 में एक एक्ट लाया जाता है और उसके 10 साल के बाद में अठारह सौ इक्यानवे में। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई लड़ी जाती है तो उसके टाइम पीरियड के बाद में आपने देखा ना कि यहाँ पर रिफॉर्म्स लेकर के लाए जा रहे थे, तो 1881 में पहली बार जो है चाइल्ड राइट्स के बारे में ब्रिटिशर्स ने बात करी। अब यहाँ पर इन्होंने 1881 में बोला कि जो बच्चे हैं, अब यहाँ पर क्या है वो एक दिन में 9 घंटे 9 आवर पर डे से ज़्यादा काम नहीं कर सकते। लेकिन 10 साल के बाद में जो एक्ट लाया जाता है यहाँ पर बोलते हैं कि अब वो 7 घंटे से ज़्यादा पर डे काम नहीं कर सकते। अब यहाँ पर इन्होंने बोला कि 7 साल से कम उम्र के बच्चों को आप कहीं पर एक तरीके से माइंस वगैरह यानी कि हैजार्डस वर्क में कहीं अप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि इनसे काम नहीं करा सकते। इसकी एज बढ़ा करके आने वाले टाइम पीरियड में 1891 में ये 9 साल कर दी। तो अब यहाँ पर इन्होंने बोला जैसे इन एक्ट्स के बीच में कि जो वुमेन्स होंगे ये क्या है कि 11 घंटे काम करेगी, इन 11 घंटे में से 1.5 घंटे का क्या है इनको लंच का टाइम दिया जाएगा। और यहाँ पर मेंस की बात करें तो यहाँ पर जैसे फैक्ट्रीज एक्ट है, यहाँ पर काम करने के लिए इनके लिए कोई भी एक तरीके से काम मतलब टाइमिंग नहीं बताई, यानी कि इनको अनरेगुलेटेड करा। और यहाँ पर क्या है कि ये सारी चीज़ें चल रही थी। और यहाँ पर इन्होंने बोला जो टी और कॉफ़ी प्लांटेशन में एक तरीके से यहाँ पर जो टी और कॉफ़ी प्लांटेशन है ना, ये एक्ट यहाँ पर अप्लाई नहीं होगा। और यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक तरीके से जो हमारे आदमी वगैरह थे एक तरीके से पीजेंट से इनको टी और कॉफ़ी प्लांटेशन में बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन करा। तो ये सारी चीज़ें थी। तो पहला क्या रहा है, factory act 1881 primarily dealt with the problem of child labour. तो दोस्तों हमने यहाँ पर देखा 1881 ने रिकॉग्नाइज करा था चाइल्ड राइट को, तो ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी।
सेकंड कह रहा है factory act of 1891 regulated the working hours of man. तो दोस्तों मैंस को छोड़ के सबकी आवर्स को ये रेगुलेट करता था, तो ये गलत हो जाएगी। थर्ड कह रहा है these two act did not apply to the British owned tea and coffee plantation. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी हमारी, तो यहाँ पर होगा हमारा आंसर वन एंड थ्री यहाँ पर ठीक होगा। अब यहाँ पर आज का लास्ट का टेंथ क्वेश्चन देखेंगे, यानी कि 530वां कह रहा है कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स, यानी कि ये एसोसिएशंस हो गई और ये कुछ लीडर्स हो गए। तो दोस्तों यहाँ पर पहला कह रहा है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, तो यहाँ पर ये आनंद मोहन बोस ने बनाया था, तो ये गलत हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये कहानी चल रही है, आप ऐसे समझो अट्ठारह सौ सत्तावन में जब विद्रोह होता तो उसके बाद में 1866 के अंदर में जो हमारे दादा भाई नौरोजी है, ये क्या करते हैं, लंदन में होते हैं इस टाइम पर, और ये इंडियन मतलब ईस्ट इंडिया एसोसिएशन बनाते हैं। तो इनका एक तरीके से मोटो ये था कि जो लंदन में रहने वाले इंडियंस है या फिर यहाँ पर जो इंडियन स्ट्रगल चला ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, इसकी इनको क्या कि इनकी आवाज़ बन करके जाए और यहाँ पर ये एक तरीके से इंडिया को सपोर्ट करे। तो ये पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। सेकंड कह रहा पूर्णा सार्वजनिक सभा, तो यहाँ पर एम जी रानाडे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि एम जी रानाडे हो गए और चितपंकर हो गए और गणेश, मिस्टर गणेश भी थे एक, तो यहाँ पर क्या है कि ये सब मिल करके इन्होंने पूर्णा सार्वजनिक सभा को बनाया, ये ठीक हो जाएगी। फिर कह रहा है इंडियन लीग, तो दोस्तों ये के टी तेलांग ने बनाई थी, ये गलत हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या है कि 1875 का टाइम पीरियड है, यानी कि जब बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था तो वहाँ पर है ना, तो ये इंडियन लीग जो है ना शिशिर कुमार घोष के द्वारा बनाई गई थी 1875 में। तो इनका इस सबका यही मोटो था कि एक तरीके से इंडियन कल्चर को, मतलब इंडियन जो एक तरीके से प्रोटेस्ट है, स्ट्रगल है, इसको लोगों तक पहुंचाई जाए। तो एक तरीके से यहाँ पर डिस्कशन वगैरह करा जाता था सबके अंदर में। तो यानी कि हमारी सिर्फ और सिर्फ जो है सेकंड वाली स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी, यानी कि हमारा आंसर होगा इसमें सेकंड ओनली। सो दोस्तों ये थे हमारे आज के 10 question. So thank you guys.